नमस्कार, आपका अखबार के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। जैसा कि वादा किया था आपसे कि 22 तारीख से शुरू करूंगा कार्यक्रम, तो आज से शुरुआत हो रही है। कुछ दिन आपको ये काला चश्मा थोड़ा बर्दाश्त करना पड़ेगा, कुछ दिन बाद ये भी हट जाएगा। लेकिन आज की बात करें, आज के मुद्दे की बात करें तो मैनपुरी, उत्तर प्रदेश के मैनपुरी लोकसभा क्षेत्र का जो उपचुनाव हो रहा है, ये महज एक सीट का चुनाव नहीं है। इसको इस रूप में मत देखिए एक सीट है, बाई इलेक्शन हो रहा है, कोई जीते कोई हारे, उससे क्या फ़र्क पड़ता है। 2024 में मुश्किल से 14-15 महीने बाद लोकसभा चुनाव फिर से होने हैं, तो इस सीट का कोई महत्व नहीं। ये सीट कई चीज़ें, इस सीट पर हार जीत कई चीज़ें तय करने जा रही है। उत्तर प्रदेश की राजनीति में ये जो मुस्लिम यादव समीकरण की राजनीति इतने लंबे समय चली, 30 साल से ज़्यादा, क्या वो चलती रहेगी? सपा और बसपा में कौन बीजेपी का प्रतिद्वंदी बनेगा, ये भी इस चुनाव, रामपुर और रामपुर विधानसभा उपचुनाव और मैनपुरी का जो लोकसभा सीट का उपचुनाव है, ये भी उसके भविष्य को तय करेगा। जिस तरह की राजनीति मायावती कर रही हैं, और असली बात, राजनाथ सिंह इस बार डिंपल यादव के बचाव में नहीं आ पाए, तो वो क्या किस्सा है उसकी भी बात करूंगा। लेकिन पहले इस चुनाव क्षेत्र की बात कर लें। ये चुनाव क्षेत्र यादव परिवार का, यानी मुलायम सिंह यादव परिवार का एक तरह से गढ़ माना जाता है, क्योंकि बगल में ही सैफई है, उनका जो गांव पैतृक निवास है वो वहाँ है, वो है। और इसकी एक, एक, एक सीट जो है सैफई जो है वो आती जहाँ से shivpalyadav विधानसभा के सदस्य हैं। ये मैनपुरी लोकसभा क्षेत्र में ही आती है। दूसरी सीट करहल है, जहाँ से अखिलेश यादव खुद जो है विधानसभा में है। तीस, तीसरी सीट है कुन्ही, जहाँ से सपा का उम्मीदवार जीता है। बाकी दो सीटें जो हैं वो बीजेपी के पास है। यहाँ का जो सामाजिक संरचना है चुनाव क्षेत्र की, उसमें यादव और शाह के मतदाता, ये दोनों आपस में इनकी प्रतिद्वंदिता चलती है। यादव लगभग साढ़े चार लाख हैं और शाह के मतदाताओं की संख्या तीन लाख से ऊपर है। तो कुल मिलाकर लड़ाई एक तरह की ये दो सामाजिक समूहों के बीच में है, जो तय करेगी उत्तर प्रदेश की राजनीति की दिशा। इस चुनाव क्षेत्र से पहली बार मुलायम सिंह यादव 1996 में लोकसभा पहुंचे थे, लेकिन एक बार को छोड़कर, वो चार बार यहाँ से चुनाव लड़े, एक बार को छोड़कर कभी वो अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए। 96 में लड़े, 98 में दोबारा चुनाव हो गए, लोकसभा भंग हो गई थी, दोबारा चुनाव हुए। उसके बाद 2004 में वो चुनाव लड़े। 2004 में उस समय वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। इस उम्मीद में कि शायद प्रधानमंत्री बनने की संभावना बने, जो गठबंधन बनेगा उसमें गुंजाइश बन सकती है, लेकिन जब वो गुंजाइश नहीं दिखी तो उन्होंने लोकसभा सीट से इस्तीफा दे दिया। उनके उनके भतीजे धर्मेंद्र यादव बाई इलेक्शन लड़े और जीते। उसके बाद वो 2009 में लड़े, जब कार्यकाल पूरा किया 9 से 14 तक वो लोकसभा के सदस्य रहे। फिर 2014 में दो सीटों से लड़े, आजमगढ़ और मैनपुरी, और चुनाव जीत दोनों जगह से जीते। आजमगढ़ को उन्होंने रिटेन किया, मैनपुरी को छोड़ दिया। वहाँ से उनके उनके भाई के पोते तेज प्रताप यादव वो चुनाव लड़े और जीते। मुलायम सिंह यादव तेज प्रताप यादव को ही प्रमोट कर रहे थे। चुनाव क्षेत्र में लोगों से संपर्क के लिए, बाकी कामों के लिए उन्हीं का इस्तेमाल करते थे। एक तरह से उनके प्रतिनिधि उस चुनाव क्षेत्र में वही थे। लेकिन और, और तेज प्रताप यादव के बारे में ये भी बता दें कि वो लालू प्रसाद यादव की बेटी से उनकी शादी हुई है, ये भी एक रिश्ता है। तो उपचुनाव के लिए जब उम्मीदवार तय करने का मौका आया तो अखिलेश यादव परिवार का संतुलन नहीं बिठा पाए कि धर्मेंद्र यादव को लड़ाएं। धर्मेंद्र यादव आजमगढ़ नहीं जाना चाहते थे, उनको जबरन भेजा गया था, चुनाव हार गए। और वहाँ अखिलेश यादव चुनाव प्रचार करने भी नहीं गए कि मैं बाई इलेक्शन में चुनाव प्रचार नहीं करता। अब वो चुनाव प्रचार कर रहे हैं, घूम रहे हैं, हर कोशिश कर रहे हैं। ये देखिए, युद्ध में और चुनाव में दोनों में ये कहा जाता है कि आपको अपने दुश्मन को अपनी कमज़ोरी नहीं दिखाना चाहिए। अखिलेश यादव ने शुरू से ही कमज़ोरी दिखा दी। उन्होंने जैसे ही चुनाव की अधिसूचना जारी हुई, जो जिलाध्यक्ष वहाँ के यादव थे उनको हटाकर आनंद शाक्य को अध्यक्ष बना दिया, जिलाध्यक्ष बना दिया। एक संकेत उन्होंने दिया कि ये हमारा कमज़ोर पक्ष है, ये हमारी कमज़ोर नस है। दूसरा, जनता दल यूनाइटेड के महामंत्री केसी त्यागी से बयान दिलवाया गया कि मुलायम सिंह के सम्मान में जो है उनकी, उनको श्रद्धांजलि देने के लिए कोई और पार्टी अपना उम्मीदवार ना खड़ी करे। अब सवाल ये था कि किससे ये अपील थी? सिर्फ बीजेपी से। बीजेपी के अलावा किसी से हो भी नहीं सकती थी, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी वैसे सिद्धांत के तौर पर बाई इलेक्शन लड़ती नहीं, लेकिन आजकल वो स्ट्रेटजी के हिसाब से इसका फैसला करती है। दूसरा, कांग्रेस पार्टी तो पहले भी नहीं लड़ी थी, 2019 में भी मुलायम सिंह के खिलाफ कैंडिडेट नहीं खड़ा किया था, तो इसलिए कांग्रेस के उम्मीदवार खड़ा करने का कोई कोई अर्थ नहीं था। तो कुल मिलाकर ये था कि बीजेपी अपना कैंडिडेट ना खड़ा करे, इसकी कोशिश करवाई अखिलेश यादव ने। ये उनकी कमज़ोरी का दूसरा पक्ष था। तीसरा पक्ष परिवार, परिवार की एकता का प्रदर्शन नहीं कर पाए। उनके डिंपल यादव के नॉमिनेशन में shivpalyadav नहीं गए और अपर्णा यादव नहीं गई, और वहाँ से निकलकर यानी नॉमिनेशन के बाद रामगोपाल यादव ने जो बात कही वो अखिलेश यादव को नुकसान पहुंचाने वाली बात। उन अपर्णा यादव के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि वो हमारे परिवार की सदस्य नहीं है, नाम भी नहीं लिया, कहा जिनका आप जिक्र कर रहे हैं वो हमारे परिवार की सदस्य नहीं है। तो दूसरी पार्टी में चले जाने से परिवार की सदस्यता खत्म हो जाती है, ये तो नया सिद्धांत रामगोपाल यादव ने दिया। अखिलेश यादव की जिम्मेदारी थी परिवार के बड़े होने के नाते, अपर्णा यादव के जो पति हैं उनके बड़े भाई होने के नाते कि इस बात का खंडन करते कि भाई हमारे राजनीतिक मतभेद हो सकते हैं लेकिन वो हमारे परिवार के सदस्य हैं, नहीं किया। शिवपाल यादव नहीं आए तो उसके बाद उन्होंने स्टार कैंपेनर्स की लिस्ट में शिवपाल यादव का नाम रख दिया, उन शिवपाल यादव का जिनको पार्टी से निकाल दिया था, पाँच साल से जिनसे बात करने को तैयार नहीं थे। जो शिवपाल यादव घूम घूम कर कहते थे कि फ़ोन पर भी बात करने को तैयार नहीं है अखिलेश यादव, वो उन अखिलेश यादव जिन्होंने विधानसभा चुनाव के बाद जो पार्टी की बैठक हुई विधायक दल की, उनके जो साथी दल थे उनके साथ, उसमें शिवपाल यादव को नहीं बुलाया। हालांकि शिवपाल यादव उन्हीं की पार्टी के सदस्य हैं क्योंकि उनकी पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़े थे। उसके, उसके बाद से शिवपाल यादव के बारे में वो बार-बार कहते रहे अखिलेश यादव कि बीजेपी उनको ले क्यों नहीं लेती। उन्हीं शिवपाल यादव को स्टार कैंपेनर बनाया, उन्हीं शिवपाल यादव के घर डिंपल यादव के साथ गए, मिले, रिक्वेस्ट किया, जो भी कहा हो। उसके बाद सैफई में एक सभा हुई कार्यकर्ताओं की, उसमें मंच पर शिवपाल यादव के पैर छुए। शिवपाल यादव ने कहा कि परिवार में एकता है। तो ये चुनावी एकता दिखावे के लिए कितने दिन चलेगी पता नहीं, लेकिन इन सब बातों से अखिलेश यादव ने ये साफ कर दिया कि वो कमज़ोर हैं और उन, वो डरे हुए हैं कि ये उपचुनाव हार न जाए, क्योंकि इस उपचुनाव के हारने का मतलब होगा कि पहले आजमगढ़ और रामपुर हारे लोकसभा का चुनाव, उसके बाद जो है मैं विधानसभा उपचुनाव की उसके साथ जो हुआ, उसके बाद जो हुआ उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। अभी जो रामपुर विधानसभा आजम खां की सदस्यता रद्द होने के बाद और ये जो मैनपुरी का चुनाव हो रहा है, अगर ये दोनों उपचुनाव समाजवादी पार्टी हार जाती है तो अखिलेश यादव के कैंप में ये चर्चा शुरू हो जाएगी कि क्या वो चुनाव जिताने की क्षमता रखते हैं। क्योंकि देखिए दोनों गढ़ हैं, आजमगढ़ और रामपुर भी थे, अब रामपुर विधानसभा का क्षेत्र जो है और मैनपुरी लोकसभा, ये दोनों समाजवादी पार्टी के गढ़ हैं। और ये याद रखिए कि 2019 का चुनाव मुलायम सिंह यादव जब जीते थे तो चौरानवे या पंचानवे हज़ार वोटों से जीते थे, और वो भी तब जब मायावती का समर्थन था, गठबंधन था बसपा से। ऐसे में कोई बहुत मजबूत स्थिति नहीं है, लेकिन जिस लोकसभा क्षेत्र की विधानसभा से अखिलेश यादव विधायक हैं वो सीट हार जाए, परिवार की सीट हार जाए, जो उनके पिता जिस सीट पर थे वो हार जाए, इसका संदेश बढ़ा जाएगा। तो ये जो मुस्लिम यादव राजनीति का समीकरण है, ये भी टेस्ट होगा। ये मंडल की राजनीति का जो समीकरण है वो भी टेस्ट होगा। तो इसलिए बहुत लोगों की नज़र है। अब आइए सपा और बसपा की जो राजनीति का खेल चल रहा है, 2022 के विधानसभा चुनाव के बाद से बसपा को और मायावती को ये बात समझ में आ गई है कि उत्तर प्रदेश की राजनीति जिस मुकाम पर पहुंच गई है, जिस मोड़ पर पहुंच गई है, वहां सपा और बसपा दोनों में से एक ही सरवाइव करेगी। सरवाइव करने से मेरा मतलब है बीजेपी से लड़ने की स्थिति में बीजेपी की प्रतिद्वंदी नंबर दो की पार्टी एक ही, या तो सपा हो सकती है या बसपा हो सकती है। सपा अभी जिस जगह पे है उस जगह पर बसपा कब्जा करना चाहती है। तो इसके लिए आप देखिए मायावती की रणनीति पर ध्यान दीजिए। तीन उपचुनाव हो चुके हैं, दो विधानसभा के, एक लोकसभा का। आजमगढ़ और रामपुर में लोकसभा का उपचुनाव हुआ, दोनों समाजवादी पार्टी की गढ़ वाली सीटें थी। तो मायावती ने क्या किया, आजमगढ़ में अपना उम्मीदवार उतारा। अपनी अपनी पार्टी के की जो नीति थी उस, उसके विपरीत जाकर कि हम उपचुनाव नहीं लड़ते, उन्होंने उम्मीदवार खड़ा किया। उनको मालूम था कि अगर उनका उम्मीदवार मैदान में नहीं होगा तो समाजवादी पार्टी जीत जाएगी। दूसरा, रामपुर में उन्होंने उम्मीदवार खड़ा नहीं किया। उनको मालूम था कि रामपुर में अगर उम्मीदवार खड़ा किया तो आजम खान जीत जाएंगे। तो इसलिए जो है उन्होंने स्ट्रेटेजी के तौर पर कहाँ खड़ा करना है उम्मीदवार, कहाँ नहीं। इसी तरह से मैनपुरी में उम्मीदवार नहीं खड़ा किया। मैनपुरी में मायावती के उम्मीदवार नहीं खड़ा करने का मतलब है कि उन, उनका वोटर समाजवादी पार्टी के साथ जिस तरह का झगड़ा है उसके साथ नहीं जाएगा, या तो घर बैठेगा या भाजपा के उम्मीदवार के लिए वोट करेगा। तो ये, ये जो स्ट्रेटजी है इसका एक मतलब लोग ये निकालते हैं कि मायावती भारतीय जनता पार्टी का समर्थन कर रही है, मदद कर रही है। बिल्कुल नहीं। इसका, इसका ये निष्कर्ष इस बात से बिल्कुल न निकालिए कि मायावती बीजेपी का साथ दे रही हैं या बीजेपी को ताकतवर बनाना चाहती। वो समाजवादी पार्टी को कमज़ोर करना चाहती है। वो ये मैसेज देना चाहती हैं उत्तर प्रदेश के मतदाताओं को कि समाजवादी पार्टी अब नीचे जा रही है, वो बीजेपी से लड़ने की स्थिति में नहीं रह गई है, वो अपने गढ़ नहीं बचा पा रही है। तो इसलिए आप विकल्प के रूप में हमको देखिए। प्रदेश के मतदाताओं से ज़्यादा वो मुस्लिम मतदाताओं को संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि समाजवादी पार्टी अब बीजेपी से लड़ने की स्थिति में नहीं है, वो लगातार कमज़ोर होती जा रही है। तो अगर बीजेपी से लड़ना है तो उसके लिए हम हैं। हमारे पास जो है दलित वोट हैं, उनके पास जो 9-10 परसेंट जाटव वोट हैं और उसके अलावा कुछ उनको अगर दलित वोट मिलते हैं तो वो समाजवादी पार्टी के यादव वोट से बड़ा वोट बैंक बन जाते हैं। और उसके साथ अगर मुस्लिम वोट बैंक मिलता है तो जो एम वाई समीकरण है उससे बड़ा समीकरण ये दलित मुस्लिम का बन सकता है। ये मैसेज देने की मायावती कोशिश कर रही हैं। उनके पॉलिटिकल सर्वाइवल का यही एकमात्र रास्ता है। तो वो हर वो कोशिश करेंगी आने वाले लोकसभा चुनाव और उसके बाद विधानसभा चुनाव तक कि कैसे समाजवादी पार्टी को कमज़ोर किया जाए। अब डिंपल यादव की बात कर लें। डिंपल यादव ये अपने जीवन का, राजनीतिक जीवन का तीसरा उपचुनाव लड़ रही हैं। और इत्तेफाक की बात है कि इससे पहले जो दो उपचुनाव हुए उनका स्कोर जो है वन वन है, वन ऑल का का स्कोर है अभी। पहला उपचुनाव वो 2009 में लड़ी फिरोज़ाबाद से, और समाजवादी पार्टी से निकले हुए और कांग्रेस के उम्मीदवार के रूप में लड़े उनके खिलाफ राज बब्बर, और उन्होंने डिंपल यादव को हरा दिया। तो पहला उपचुनाव हार गई। दूसरा उपचुनाव जो मैंने राजनाथ सिंह की बात की थी, दूसरा उपचुनाव वो कन्नौज से लड़ी। कन्नौज की सीट खाली की थी अखिलेश यादव ने, तो वहाँ से उपचुनाव हुआ तो 2012 में। तो वहाँ से उपचुनाव डिंपल यादव को लड़ाने के लिए लगातार दो उपचुनाव ना हार जाएं, ये ये परिवार के साथ ये धब्बा न लगे, इसके लिए मुलायम सिंह ने कोई कोर कसर उठाकर नहीं रखी। तो क्या किया, राजनाथ सिंह उस समय भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, लक्ष्मीकांत वाजपेयी प्रदेश के अध्यक्ष थे। अब आप देखिए किस तरह खेल हुआ। बसपा उपचुनाव लड़ती नहीं है मालूम था, तो इसलिए बसपा से कोई खतरा नहीं था। दूसरा, जो दो उम्मीदवार निर्दलीय, एक एक निर्दलीय और एक किसी छोटी पार्टी के उम्मीदवार थे, वो दोनों मैदान में थे। उनको जैसे भी साम दाम दंड जो भी तरीका अपनाया हो उस तरीके से जो है उनको बिठा दिया गया, उन, उनका नॉमिनेशन वापस करा दिया गया। अब बची थी भाजपा। भाजपा ने अपने ही उम्मीदवार के साथ खेल किया। लखनऊ से कन्नौज जाने के लिए नॉमिनेशन भरने के लिए फॉर्म भी जो होता है, जो भी फॉर्म होता है वो दिया गया दिन में 11 बजे, 3 बजे की डेडलाइन थी। और, और कानपुर पहुंचने से पहले गंगा पुल पर जो है ये लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने आनन फानन में प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और कहा कि हमारे उम्मीदवार को जो है अखिलेश यादव ने जबरन रोक रखा है और उनको पहुंचने नहीं दे रहे हैं नॉमिनेशन फाइल करने के लिए, और वो नॉमिनेशन नहीं फाइल कर पाए और डिंपल यादव निर्विरोध चुनी गई लोकसभा उपचुनाव में। उत्तर प्रदेश के इतिहास में ये दूसरा मौका था जब ऐसा हुआ। 1952 में पुरुषोत्तम दास टंडन इलाहाबाद से निर्विरोध चुने गए थे। उसके बाद डिंपल यादव इस तरह से निर्विरोध उनको चुनवाया गया। तो अब, अब राजनाथ सिंह की वो स्थिति नहीं रह गई बीजेपी में कि बीजेपी के कैंडिडेट को नॉमिनेशन ना फाइल करने दें। इसलिए डिंपल यादव के लिए वो रास्ता नहीं खुल पाया, क्योंकि कांग्रेस लड़ नहीं रही है, बसपा लड़ नहीं रही है, निर्दलीय को मना लेते।
एकमात्र बीजेपी है जो लड़ती, अगर वो उसका उम्मीदवार भी नहीं होता तो निर्विरोध हो जाती। तो इस बार ये ये स्कोर जो है, जो अभी वन वन का है, वो टू वन किसके पक्ष में होगा, ये मैनपुरी के चुनाव का नतीजा तय करेगा। लेकिन अखिलेश यादव ने डिंपल यादव को लड़ाकर चुनाव बहुत बड़ा जोखिम मोल लिया है। परिवार की सीट अगर मान लीजिए कि हार जाते हैं, परिवार की सीट हारने का तो ये दाग लगेगा ही। अपनी पत्नी को भी नहीं जिता पाए दोबारा 2019 में कन्नौज से नहीं जिता पाए जब उनका बीएसपी से समझौता था। और मंच पर चुनाव जीतने के लिए बसपा की वोट मिले, इसलिए डिंपल यादव से कहा गया कि मंच पर सार्वजनिक रूप से मायावती के पैर छुए, उन्होंने पैर छुए और मायावती ने आशीर्वाद दिया। उसके बावजूद डिंपल यादव चुनाव नहीं जीती। भाजपा के सुब्रत पाठक वहां से सांसद चुने गए। ये ये जो तीसरा तीसरा उपचुनाव है डिंपल यादव के लिए, ये उनकी राजनीतिक भविष्य तय करेगा कि राजनीति में रहेंगी या उनके लिए चुनाव लड़ना आगे मुश्किल हो जाएगा। लेकिन उससे ज़्यादा समाजवादी पार्टी और अखिलेश यादव के लिए, उससे ज़्यादा इस समय जो विपक्षी एकता की कोशिशों में लगे हुए हैं, खासतौर से नीतीश कुमार की जो नज़र उत्तर प्रदेश पर है कि अखिलेश यादव से समझौता करके जो है कोई यहाँ से कोई किसी सीट पर चुनाव लड़ने, ये सब समीकरण गड़बड़ हो सकते हैं अगर समाजवादी पार्टी मैनपुरी का उपचुनाव हार जाती है। बीजेपी ने जो कैंडिडेट खड़ा किया रघुवीर शाक्य को, वो बहुत मजबूत कैंडिडेट हैं। एक समय मुलायम सिंह यादव के साथ रहे हैं, उनके बताते हैं कि shivpalyadav से बड़े अच्छे संबंध रहे हैं। shivpalyadav सचमुच बहू को आशीर्वाद देंगे या फिर भितरघात करेंगे, किसी को पता नहीं। चर्चा ये है समाजवादी पार्टी के अंदर के खेमे की कि अखिलेश यादव ने उनको ये आश्वासन दिया है कि उनके बेटे का ध्यान रखेंगे, उसका पॉलिटिकल करियर जो है वो बन-, बनाने का जिम्मा अखिलेश यादव ने लिया है। इस शर्त पर जो है shivpalyadav, वरना जो है उनकी उम्मीदवारी की dimpleyadav की घोषणा के बाद उन्होंने मीडिया से कहा कि मुझे तो मालूम ही नहीं, मुझे तो मीडिया से पता चल रहा है। और रामगोपाल यादव कह रहे थे कि उनसे पूछ के जो है उम्मीदवारी तय की गई है। dimpleyadav को उम्मीदवार बनाने के पीछे एक और कमजोरी है अखिलेश यादव की कि परिवार में वो हायरार्की तय नहीं कर पाए कि किसको आगे बढ़ाना है, धर्मेंद्र यादव को, तेज प्रताप यादव को, दोनों में से किसको आगे बढ़ाना है। मुलायम सिंह यादव अपने उत्तराधिकारी के रूप में मैनपुरी में तेज यादव को देखते थे, लेकिन उनके पक्ष में फैसला नहीं किया अखिलेश यादव ने। अपनी प्रतिष्ठा, पत्नी की प्रतिष्ठा, पार्टी की प्रतिष्ठा, परिवार की प्रतिष्ठा और एम वाई समीकरण की राजनीति की प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई है। उधर रामपुर में भी 45 साल बाद पहली बार आज़म खां के परिवार का कोई सदस्य रामपुर विधानसभा चुनाव में नहीं होगा, वरना आज़म खां, उनकी पत्नी या परिवार का कोई सदस्य इस तरह से चुनाव लड़ते रहे हैं। तो इस, ये पहली बार होगा और वहाँ भी इस बात की संभावना है कि समाजवादी पार्टी हार जाएगी। वहाँ अखिलेश यादव चुनाव प्रचार के लिए जाएंगे कि नहीं मुझे मालूम नहीं, लेकिन ये जो उनका अहंकार था अभी तक कि मैं बाई इलेक्शन में जो है चुनाव प्रचार के लिए नहीं जाता, वो मैनपुरी ने तोड़ दिया है। मैनपुरी में उनको जो है घर घर जाना पड़ेगा अपनी पत्नी को जिताने के लिए, और तब भी नहीं जिता पाए। तो समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं के मन में एक आशंका कि भविष्य कैसा होगा, अखिलेश यादव कितनी दूर तक जा पाएंगे, ये सारे सवाल उठेंगे। तो मैनपुरी का उपचुनाव किसी विधानसभा चुनाव से कम महत्वपूर्ण नहीं है राजनीतिक परिघटना की दृष्टि से, तो उस पर नज़र रखिएगा, मेरी भी नज़र है। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।